मुझा करने का सही तरीका इसके बारे में मैं आज बात्चीत करने वाला हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़े कर मैं मनुविकार सेक्स्रोग सम्मोहन तथा व्यसनम्मुक्ट दन्यों महाराष्ट में पिछले से 30 साल से अकुला में प्रैक्टिस कर रहा हूं आपको इजर्वत है कंसल करने की कोई डाउट है तो डेफिनेटली आप मेरा टाइम लेके बात कर सकते हैं आज मैं बात करने माला हूं मस्ट्रूबेशन अर्थात हस्त में उसको हैं प्रैक्टिस भी बोलते हैं मुठी मारना बोलते हैं जो भी कोई आज बोलते आप उसके बारे में आज बात करने माला हूं हस्त में हिथुन इसका मतलब होता है हस्तम परेस्करी मकरते हैं हर्मनल चेंजेस होते हैं तो उसके बात में करीब 90% लोग हस्त में करते हैं 90 प्रतिशत और लड़कियों में भी हस्तमेतुन लड़कियां करती है और अलग-अलग अभ्यास में हैसा पाया गया कि 60-70 प्रतिशत लड़कियां हस्तमेतुन करती है हस्तमेतुन यह एक नॉर्मल प्रक्री है हस्तमेतुन से कुछ भी नुकसान होता नहीं है हस्तमेतुन में विर्य कितना भी बाहर गया तभी कुछ होता नहीं है हस्तमेतुन हर व्यक्तिने करना ही चाहिए क्योंकि वो अपनी sexual energy channelize करने का तरीका है वो जो nofap moment चल रही है बकवास है nofap moment कुछ होती नहीं है उसमें कुछ वीर्य अंदर रखके अंदर अपने पास में store करके कोई ज्यादा आयुश्यमान होता नहीं है ज्यादा उमर होती नहीं है ना उसे कोई ताकत बढ़ती है वीर्य जो है वो बाहर फिकने की चीज़ है अंदर रखने कुछ होता नहीं है अंदर करके कुछ फायदा उसका है नहीं हस्तमेतुन से कोई भी व्यक्ति कमजोर होता नहीं है वीर्य जाने से कमजोर होता नहीं हस उससे हस्त मैस से लिंक डूबला पतला चोटा-कमजोर बिलकुल होता नहीं हने पिर बिलकुल होता नहीं है What Just Me Can बातरूम में जाता है, वहां से वो नाली में जाता है कहलता है, अवरत की युनिया शानकर बाहर में बातरूम लान करता है जानकर तो मुलारे पातरूम में लुए क zorgg land का उत्वा उत्तू हमक्त short & कशभि पे बातरूम जाता है घर के पीछे नाले में उसका ठीकाना मुहिए है तो फिर कम्जुरी कैसे आएंगी यदि वेरे जाने से कम्जुरी आती है तो सभी जिनकी शादिया मुही है और जो रोज सेक्स करते हमको कम्जुरी आने को होना लोग तो इल्टे-मूटे हो जाते है सेक्स करने के बाद में तो फिर हस्तमेतुन से ना दुबला पतला होता है खुद या लिंक दुबला पतला होता है बिल्कुल नहीं होता है गलत फेमिया है वीरे जाने से कुछ भी होता नहीं है इतना ही है कि हस्तमेतुन की लट नहीं लगने को होना हस्त महितन की लद बये आदत नहीं हो न है हस्त महितन की विए एस इसा बीलकुल करना नहीं है उपसेशन कंपलशेर है उसा अबू करना नहीं है कैसा कि बार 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 करते जा रहें इसा नहीं करना चाहिए इच्छा है तो करो पिर रोज एक बार किया दो बार किया तीन बार किया तो भी चलता है इच्छा है तुने तो नहीं करने का है हस्तमयेतुन में क्या होता है कि ऐसा लिह यह wrap लना है आप ने कोई लुबरीकेटिंग जेल लाना है उसे बहुत excitement भी आएंगा बहुत ज्यादा रफ नहीं रहेंगा हाथ यह बिल्कुल चिकना हो जाएंगा उससे लिंग को बहुत मज़ा भी आएंगा चिकना भी होंगा जखंब नहीं होंगी लाली भी नहीं आएंगी हस्त में तुम ऐसा करना चाहिए लुप्रिकंट लगाए लेडिस ने वह ऐसी करना चाहिए कि लुब्रिकंट जेली मिलती है वो लगाना है क्लाइटरिस को जो क्लाइटरिस है मतलब यूनी लिंग उसको इलाके उसको स्टिमुलेट करके थोड़ा उंगली डालके ऐसा करना चाहिए दोनों ने पुरुशर स्त्री ने कभी भी हस्त में तुम करने के समय अपन जरूरी है यह फिर अपना साधा खुबरे का ऐल पैक तेल एकदम स्टराइल है एकदम अच्छा है तो वह खुबरे का तेल पर सकते हैं कि फली तेल पर सकते हैं तो फड़ा सा वापर नहीं जिससे आपको चिकना पना जाएंगा अगा लूब्स वापरे तो उससे होगा आपको अनिस्थेटिक जेल का वापर करना पड़े आप अनिस्थेटिक जेल का वापर करते हैं तो लिंक सुनो जाएंगा घर्शन कम होगा ज्यादा समय तक हस्त मेतुन चलेगा ज्यादा मजाएंगी हस्त मेतुन शादी के पहले सबी लोग करते हैं शादी के बाद म कोई मिन्स्टुएशन चालू है और कोई कारणे प्राइवसी नहीं मिल रही है तो ऐसे इसमें फिर जब पतनी अविलेबल नहीं है तो आप कर सकते हैं अब पतनीघ़र में रहने के बावजूद भी यदि आप पतनीड के साथ में एंज्वाइ नहीं कर रहे है उसके बदले हस्तमातून कर रहे हैं तो डफिनिटली वह आपनॉर्मल है युछ लोग पत्नी के साथ में भी करते हैं हाद से भी करते हैं दोने भी करते कोई प्राब्लम नहीं है हां हस्त मेय तुन करने के लिए क्या होता है कि एदि आपको लेडी जैसा फिल आना चाहे तो कुछ डॉल मिलते हैं कि इतुना साइब कर से एक एक honor के अदिज़ के ईतना साइब दeton किमेल के नीचे के पार्ट जो हता है नीचे का पार्ट तो उतना पार्ड रजाता है उसको वजया na रहेंगा उसको थे-डि-मड गूगल पे आप याएंगे तो उसमें आप वो बेड़ पर रखके वो रबर है तो कोई जगम होने का कारण नहीं है और उसमें आप वह इसी जो यूनी अर्टिफिशल तैर की डॉल में उसमें लिंक का प्रविश करके उसमें आप घर्शन कर सकते हैं और सेक्स का अनुबह ले सकते हैं उसमें यह नॉर्मल प्रक्रिया है तो कोई नुकसान नहीं है विरे जाने से नुकसान होता नहीं है नहीं है तो यह गलत फेमिया है और नो फैप मुमेंट यह बक्वास है यह विडियो आपको अच्छा लगा तो जरूरूर सब लोगों को शेर करो तैंक्यू बेरे मच्छ बादे कर एभी अरितो अईर किरल मोगों को थाह में बड़रूर स्माइब कर टो रहएं में तो यह लो रहां मुमः को जिसक भीन आव स्माभा करें उल्म को लेते हैं झाल झाल झाल